का स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with RK में। फ्रेंड्स, हमने वेस्टर्न थिंकर पर जो है बुक्स और उनकी रचनाएं और उनसे कुछ रिलेटेड जो है स्टेटमेंट बताए हुए थे, उनको क्या कहा जाता है, इन सब बारे में हमारा जो पहले दो है, मैं कार्ल मार्क्स, मैक्स म्यूलर और इमाइल दुर्खिम पर ये वीडियो बन चुका है। और हमारे जो कुछ और थिंकर बचे हुए हैं जो एग्जाम में काफ़ी पूछे जाते हैं, मैं इन पर ये वीडियो बता बना रहा हूँ। आप लोगों को ये कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और इसका जो ये पीडीएफ है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो के डाल दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और साथ में अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम एग्जाम के बाद जो है पूरे वीडियो को, पूरे सिलेबस को जो है कवर करेंगे। और ये जो आपको वीडियो मिलेगा, पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, बिल्कुल फ्री रहेंगे विदाउट कास्ट। तो चलिए चलते हैं अपने पहले वीडियो पर, अपने पहले थिंकर पर। तो पहले हमारे थिंकर हैं हमारे सेंट साइमन, ठीक है। सेंट साइमन, <clears throat> इनके पूरे नाम की बात करें तो क्लॉडियस क्लॉडियस सेंट साइमन। इनके जन्म की बात करें तो इनका जन्म जो है सत्रह सौ साठ में, इनकी मृत्यु जो है अठारह सौ पच्चीस में हुआ था। ये फ्रांसीसी जो है विचारक थे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इन्होंने जो अपना एक सिद्धांत दिया था या समाजशास्त्र को इन्होंने सोशल बायोलॉजी कहा था। समाजशास्त्र को इन्होंने क्या कहा था? सोशल बायोलॉजी, सामाजिक जीव विज्ञान। फिर इन्होंने ऑगस्ट काम्ट, ये ऑगस्ट काम्ट के गुरु भी थे, ये ऑगस्ट काम्ट के गुरु थे। और उन्होंने ऑगस्ट काम्ट के साथ एक जो है पुस्तक लिखी थी, द, देखिए अठारह सौ बाईस में ये पुस्तक थी, the plan of the scientific operation necessary for the reorganisation society, ठीक है। ये पुस्तक बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इम्पोर्टेंट क्या ये मतलब एग्जाम में तो नहीं पूछी जाती, लेकिन sociology अगर पढ़ रहे हैं आप तो sociology के लिए बहुत ही जानकारी है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि आप जो है sociology सेंट साइमन कौन सी पहली बुक लिखे थे, ऑगस्ट काम्ट के साथ ये बुक लिखी थी। ये ऐसा है फ्रेंड, जब ये समाजशास्त्र में जब ये परिवर्तन या समाजशास्त्र की जो उत्पत्ति हुई, ये आप लोग पता होगा कि ये फ्रांस की जो क्रांति थी, ठीक है, फ्रांस की जो सामाजिक क्रांति थी सत्रह सौ साठ और इंग्लैंड की जो औद्योगिक क्रांति सत्रह सौ नवासी, ठीक है, सत्रह सौ नवासी, इन दो क्रांतियों के कारण जो है समाजशास्त्र की उत्पत्ति हुई थी। तो जो फ्रांस में जो ये जो परिवर्तन हो रहे थे, उन ऑगस्ट काम्ट ने देखा कि ऐसी कौन सी चीज़ है या कौन से ऐसे परिवर्तन आए कि जो लोग साइकिल से चल रहे थे हवाई जहाज़ से उड़ने लगे, जो लोगों की जो बात कहने का तरीका, इनकी सोच कैसे ये चेंज हो गई, इन सब का अध्ययन करने के लिए इन्होंने ऑगस्ट काम्ट से कहा, क्योंकि ऑगस्ट काम्ट ये गुरु थे, ये बुजुर्ग व्यक्ति थे, तो ऑगस्ट काम्ट ने उनकी बातों को माना और समाजशास्त्र का जो है अध्ययन करना शुरू किया जो है व्यवस्थित तरीके से। और इन्होंने सबसे पहले मिलकर ये पुस्तक लिखी थी अठारह सौ बाईस में, the plan of the scientific scientific operation necessary for the reorganisation society, ठीक है। तो <clears throat> ये ऑगस्ट काम्ट के गुरु थे, लेकिन इनका गुरु भी थे और मित्र भी थे। फिर इन दोनों की दोस्ती या गुरु मित्र का जो है गुरु शिष्य का जो संबंध था वो ज़्यादा दिन तक चला नहीं, फिर अलग हो गए थे। चलिए आगे देखते हैं। इन्होंने सबसे पहले भावी समाज की रूपरेखा तैयार की थी।
ऑगस्ट काम्ट ने सबसे पहले भावी समाज की रूपरेखा तैयार की थी। फिर हम जैसे कि हो सामाजिक जीव विज्ञान, समाजशास्त्र को सोशल बायोलॉजी कहा था। <clears throat> और एक औद्योगिक समाज, इंडस्ट्रियल सोसाइटी की अवधारणा इन्होंने दी थी, विचार दिया था। फिर सामाजिक प्रगति का विचार, सामाजिक प्रगति का विचार और सामाजिक जीव विज्ञान और औद्योगिक समाज, ठीक है, इन पर इन्होंने विचार अपने दिए थे, ठीक है। अब हम बात करते हैं प्लेटो के। तो प्लेटो की हम बात करें फ्रेंड, देखिए प्लेटो, इनके जन्म की बात करो बीसी चार सौ अट्ठाईस से बीसी तीन सौ अड़तालीस, ठीक। ये इन्होंने जो प्लेटो हमारे थे, समाज का व्यवहार समाज की प्रकृति पर निर्भर करता है। इन्होंने एक ऐसा इस, जो है स्टेटमेंट दिया था, एक इनका एक कथन है। तो ये समाज का व्यवहार समाज की प्रकृति पर निर्भर करता है, ऐसा कह के इन्होंने कहीं ना कहीं समाज के जो है बारे में का अध्ययन करना शुरू कर दिया या समाज के बारे में जो है बताना शुरू कर दिया था। तो प्लेटो जो है हमारे समाज के भी बारे में बात करते हैं। ये एक यूनानी दार्शनिक थे, ठीक है। और इनकी जो कुछ बहुत बहुत महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं, जैसे हमारी है पहली एपोलॉजी, ठीक, इनकी ये पुस्तक है, बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है। क्रीटो, फिर सिंपोजियम, ये हमारे NET के एग्जाम में नहीं पूछा जाता फ्रेंड, लेकिन HIGHER में पूछा जा सकता है, ये PGT में कहीं भी पूछा जा सकता है। फिर रिपब्लिक, ये कई बार पूछी जाती है फ्रेंड, ये रिपब्लिक बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टेटमेंट, और एक और पुस्तक है फ्रेंड लॉ। तो इस प्रकार से ये इनकी पुस्तकें हैं फ्रेंड, जो कई बार पूछी जाती हैं, इसको जानने जानते रहिएगा। चलिए प्लेटो की बाद हम बात फिर करते हैं अरस्तु की। तो अरस्तु जो है प्लेटो के ही शिष्य थे। इनकी एक पुस्तक थी ethics and politics, ethics and politics बहुत ही इंपॉर्टेंट पुस्तक है, कई बार पूछी गई है। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, उन्होंने क्या कहा था कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। फिर इसके बाद अरस्तु ने समाज को तीन भागों में बांटा है, पहला हमारा संरक्षक, दूसरा हमारा सहायक और तीसरा हमारा मजदूर समाज, ठीक है। तो इस प्रकार हमारे अरस्तु की बात हुई। इनके जन्म की बात करें तो इनका जन्म जो है बीसी तीन सौ चौरासी से बीसी तीन सौ बाईस है, ठीक। अरस्तु की बात हमारे ऑगस्ट कॉम्ट आते हैं। ऑगस्ट कॉम्ट जो समाजशास्त्र के पिता हैं, सबके फेमस, सबके चहेते। तो इनके जन्म की बात करें उन्नीस जनवरी सत्रह सौ अट्ठानवे में फ्रांस के मॉन्टपेलियर एक स्थान है जो है, वहाँ पे इनका जो है जन्म हुआ था। उनकी मृत्यु पाँच सितंबर अठारह सौ सत्तावन को हुई थी। इन्हों इनका इनका पूरा नाम की बात करें, इनका पूरा नाम Isidore Auguste Marie Francois Xavier Comte है। इन्हें कहीं कहीं एसोडोर मिलता है, कहीं कहीं एसीडोर मिलता है फ्रेंड। तो ये समाजशास्त्र के पिता कहे जाते हैं। तो आगे देखते हैं फ्रेंड, देखिए ऑगस्ट काम के पहले हमने बता दिया ऑगस्ट काम के गुरु और मित्र दोनों जो है सेंट साइमन थे, ठीक। समाजशास्त्र को सही पहले इन्होंने सोशल फिजिक्स कहा था। क्या कहा था फ्रेंड? सोशल फिजिक्स कहा था, सामाजिक भौतिकी। लेकिन एक बेल्जियम के जैसे बेल्जियम के एक वैज्ञानिक थे एडोल्फ क्वेटलेट।
बेल्जियम के एक क्वेटलेट वैज्ञानिक थे जो ये सोशल फिजिक्स नाम है वो अपने नाम पे जो है पेटेंट करा लिए थे, ठीक है। तो मजबूर होकर सो ऑगस्ट काम को सन अठारह सौ अड़तीस में, कब फ्रेंड, सन अठारह सौ अड़तीस में सोशल फिजिक्स के स्थान पे जो है इन्होंने sociology शब्द रखा। क्या रखा? sociology. तो समाजशास्त्र जो शब्द की उत्पत्ति या समाजशास्त्र कब रखा गया? अठारह सौ अड़तीस में, ठीक है। चलिए इनकी कुछ महत्वपूर्ण पुस्तक है, इनको देख लेते हैं। पहली पुस्तक जो है पॉजिटिव फिलासफी, जो अठारह सौ तीस और अठारह सौ बयालीस के बीच आई थी फ्रेंड। और इन्होंने पहली ही पुस्तक में, अपनी पहली पुस्तक में प्रत्यक्षवाद, त्रिस्तरीय सिद्धांत, विज्ञानों का संस्करण, ठीक है। तो सबसे पहले इन्होंने प्रत्यक्षवाद की उदाहरण दी थी कि अगर हम जो है समाजशास्त्र को विज्ञान बनाना चाहते हैं, समाजशास्त्र का अध्ययन तो अवलोकन, परीक्षण और मूल्यांकन के द्वारा करना चाहिए। और त्रिस्तरीय सिद्धांत, त्रिस्तरीय सिद्धांत फ्रेंड ये तो आपको पता ही होगा कि जो है जो हमारे ये पहले में धार्मिक स्तर, काल्पनिक स्तर, ये जिसे थियोलॉजिकल स्टेज कहते हैं। और सेकंड हमारा जो होता है फ्रेंड वो तात्विक स्तर है, ठीक है, तात्विक स्तर या अपूर्ण स्तर जिसे मेटाफिजिकल स्टेप कहते हैं। और हमारा जो लास्ट वाला है प्रत्यक्षवादी स्तर जिसे पॉजिटिव स्टेज कहते हैं, ठीक है। तो ये तीन प्रकार के स्तर हैं फ्रेंड। और इनका विज्ञानों का जो संस्करण है तीसरा वाला फ्रेंड, तो ये विज्ञानों का संस्करण ये तीनों सिद्धांत एक ही में दिए थे, ठीक। तो इसमें क्या होता है फ्रेंड, ये एग्जाम में कई बार पूछा जाता है फ्रेंड। इसमें क्या होता है, सबसे पहले इन्होंने किसको रखा था फ्रेंड, तो सबसे पहले ऑगस्ट काम्ट ने जो है विज्ञानों संस्करण में सबसे पहले मैथ को रखा था, ठीक है। मैथ के बाद फिर एस्ट्रोलॉजी जो खगोल शास्त्र होता है फ्रेंड। इसके बाद फिजिक्स की बात करें थे जो भौतिक शास्त्र होता है। फिर इसके बाद केमिस्ट्री जो रसायन होता है फ्रेंड। रसायन के बाद फिर हमारा जो है बायोलॉजी, बायोलॉजी के बाद हमारा जो है sociology, ठीक है, sociology रखे थे। तो सबसे जो है लास्ट में क्या रखा था इन्होंने, समाजशास्त्र को रखा हुआ था। और इन्होंने कहा था समाजशास्त्र जो है सबसे हार्ड विषय है, सबसे कठिन विषय है, और मैथ को उन्होंने सबसे सरल विषय बताया हुआ था, ठीक है। मैथ, फिर एस्ट्रोलॉजी, फिर जो है फिजिक्स, फिर केमिस्ट्री, फिर बायोलॉजी। ये एग्जाम में कई बार पूछा जाता है फ्रेंड, तो आप लोग इसको याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, हम बात करते हैं इनकी दूसरी पुस्तक की। तो इनका दूसरा पुस्तक है पॉजिटिव पॉलिटी। इनकी दूसरी पुस्तक पॉजिटिव पॉलिटी, जिसमें इन्होंने रिलीजन ऑफ ह्यूमैनिटी, मानवता के धर्म की बात की थी फ्रेंड। ये इनकी दूसरी पुस्तक थी, बहुत ही चर्चित पुस्तक थी फ्रेंड। और तीसरी पुस्तक कैचिज्म एंड पॉजिटिविज्म, ये जो है अठारह सौ बावन में आई हुई थी, ठीक है। इसमें प्रजातंत्र की इन्होंने बात की है। किसकी बात की है? प्रजातंत्र की। तो इस प्रकार से इनकी जो है फ्रेंड ये पहले पुस्तक जो पॉजिटिव पॉलिटी है, ठीक, पॉजिटिव फिलासफी अठारह सौ तीस और बयालीस, प्रत्यक्षवाद त्रिस्तरीय सिद्धांत, विज्ञानों का संस्करण, पॉजिटिव पॉलिटी अठारह सौ इक्यावन से अठारह सौ चौवन, जिसमें मानवता का धर्म, और तीसरी पुस्तक जो है कैचिज्म और पॉजिटिविज्म अठारह सौ बावन। एक इनकी और पुस्तक है फ्रेंड, एक नहीं दो पुस्तक है जो इनके मरने के बाद आई थे, एजुकेशन एंड सोसाइटी ये इनके मरने के बाद आई थी, और रिलीजन ऑफ ह्यूमैनिटी अठारह सौ छप्पन, ठीक है। तो इस प्रकार से इनकी जो है बुक है फ्रेंड। इन्होंने कुछ हाँ ये तो हो गया फ्रेंड। अब चलिए मलिनोवस्की की बात करते हैं। तो मलिनोवस्की सात अप्रैल अठारह सौ चौरासी को पोलैंड के एक क्रेको शहर में हुआ था। ये भौतिक शास्त्री और गणित शास्त्री थे। इन्होंने जो है भौतिक में और ये गणित में जो है अध्ययन किया था, ठीक है, पीएचडी भी किया था। पापुआ न्यूगिनी का अध्ययन किया था इन्होंने और टोबियान जनजाति का सहभागी अवलोकन किया था, अवलोकन किया था। सबसे पहले फ्रेंड टोबियान जनजाति का सहभागी अवलोकन किसने किया था? तो हमारे मेलिनोवस्की, ठीक है। और एक बात और पूछी जाती है पापुआ न्यूगिनी जनजाति का अध्ययन किसने किया था? तो हमारे मेलिनोवस्की हो जाएंगे, ठीक। चलिए इनकी कुछ पुस्तकें हैं, उनकी पुस्तकों के बारे में हम देख लेते हैं। इनकी जो पहली पुस्तक है फ्रेंड, पहली है the family among the Australian Aborigines, उन्नीस सौ तेरह में आई थी, ठीक। दूसरी है Argonauts of the Western Pacific, 1922 में आई थी। फिर तीसरी है crime and custom in savage society, ये पुस्तक कई बार पूछी जाती है फ्रेंड, ये 1926 में आई हुई थी। ये जो है कहीं ऐसे सीधे पूछ लेता है crime and custom in savage society पुस्तक किसकी है, या फिर कहीं मिलाने के लिए मिल जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। Sex and repression repression representation in savage society, तो ये पुस्तक भी कई बार पूछी गई फ्रेंड, इसको भी आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। अगली पुस्तक है इनकी the sexual life of savage, the sexual life of savage, ये उन्नीस सौ उनतीस में आई थी फ्रेंड, इसको भी याद रखेंगे। ये एक और इम्पॉर्टेंट पुस्तक है a scientific theory of culture, a scientific scientific theory of culture जो उन्नीस सौ चौवालीस में आई है, कई बार पूछी जाती है फ्रेंड। इसके बाद अगली पुस्तक है इनकी जो कई बार एग्जाम में पूछी जाती है। अगली पुस्तक freedom and civilization, freedom and civilization ये उन्नीस सौ चौवालीस में आई थी फ्रेंड, ये इनकी पुस्तक। आगे है एक पुस्तक और देखिए फ्रेंड, फ्रीडम एंड सिविलाइजेशन, ये कई बार पूछी गई एग्जाम में फ्रेंड उन्नीस सौ चौवालीस में। The dynamic of culture change उन्नीस सौ पैंतालीस में ये पुस्तक आई थी फ्रेंड। अगली पुस्तक है मैजिक साइंस एंड रिलीजन, अगली पुस्तक magic science and religion and other essays, ये उन्नीस सौ अड़तालीस में आई हुई थी, ठीक है। इनके कुछ जो है सिद्धांत है फ्रेंड, कौन कौन से ये सिद्धांत है देख लेते हैं। धर्म संबंधी विचार, इन्होंने धर्म जो है अध्ययन किया था, धर्म की बात की थी। जादू संबंधी विचार, विचार और संस्कृति, तो संस्कृति संबंधी विचार, इस प्रकार से ये इनके तीन सिद्धांत है फ्रेंड, विचार हैं। चलिए आगे चलते हैं। हर्बर्ट Spencer, हर्बर्ट Spencer का जन्म की बात करें तो इनका जो है जन्म अठारह सौ बीस में हुआ था और मृत्यु उन्नीस सौ तीन में। सत्ताईस अप्रैल अठारह सौ बीस में इंग्लैंड के डर्बी नामक स्थान पर हुआ था। कहाँ पे फ्रेंड? सत्ताईस अप्रैल अठारह सौ बीस में इंग्लैंड के डर्बी नामक स्थान पर हुआ था। ये सबसे ज़्यादा जो प्रभावित थे वह चार्ल्स डार्विन से थे। चार्ल्स डार्विन कहने का मतलब जो उद्विकास की अवधारणा से, ठीक है। ये कहते हैं कि जो विकास होता है वह एक रेखा में होता है, सीधा ऊपर की तरफ होता है।
ठीक, इनके कुछ जो है विचार हैं, उद्विकास का सिद्धांत, प्राकृतिक प्रवरण का सिद्धांत, सर्वोत्तम की उत्तरजीविता का सिद्धांत सिद्धांत जिसे कहते हैं सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट. और इसके बाद सावयवी सिद्धांत। फिर ये इनकी एक जो ये एडम स्मिथ थे, इनसे ये बहुत ही प्रभावित थे। इनकी एक पुस्तक थी एडम स्मिथ की, कई बार ये पुस्तक पूछी भी जाती है। ठीक है, एडम स्मिथ की पुस्तक द वेल्थ ऑफ नेशन तथा लेसेज फेयर, ठीक है, the wealth of nation laissez faire जिसे अहस्तक्षेप की नीति कहते हैं, इनसे जो है ये बहुत ही प्रभावित थे, इनसे ये बहुत ही प्रभावित थे। एडम स्मिथ हमारे जो है अर्थशास्त्री हैं, ठीक है, उनसे ये बहुत ही प्रभावित थे। इनकी बात करते हैं पुस्तक की, तो इनकी जो पहली पुस्तक है सोशल स्टेटिक्स, सोशल स्टेटिक्स अठारह सौ इक्यावन में आई थी, कई बार पूछी गई है फ्रेंड। फिर the the principle of psychology, the principle of psychology, ये दोनों पुस्तक कई बार पूछी जाती है फ्रेंड, अठारह सौ चौवन में है। इसके बाद अगली पुस्तक है फर्स्ट प्रिंसिपल अठारह सौ बासठ में आई थी। ये इसमें जो इसे जो है सिंथेटिक फिलासफी भी कहते हैं, फर्स्ट प्रिंसिपल को सिंथेटिक फिलासफी भी कहते हैं। The principle of biology, the principle of biology अठारह सौ चौंसठ में आई थी। द स्टडी ऑफ sociology अठारह सौ तिहत्तर में आई थी फ्रेंड। आगे हम बात करते हैं friend the study of sociology अठारह सौ तिहत्तर। इसके बाद है प्रिंसिपल ऑफ sociology अठारह सौ पचहत्तर में आई थी फ्रेंड, एटीन सेवेंटी फाइव में। और ये पुस्तक जो है समाजशास्त्र की प्रथम पाठ्य पुस्तक मानी जाती है फ्रेंड। ये कई बार पूछा भी गया है कि sociology की जो है समाजशास्त्र की प्रथम पाठ्य पुस्तक कौन सी थी, तो प्रिंसिपल ऑफ sociology थी। कब आई थी? एटीन सेवेंटी फाइव में। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। लेकिन इनकी इनकी अगली पुस्तक है प्रिंसिपल ऑफ एथिक्स जो अठारह सौ सतहत्तर में आई थी friend. The man versus of status अठारह सौ चौरासी में आई थी। डिस्क्रिप्टिव sociology ये कई बार पुस्तक पूछी गई है, व्याख्यात्मक समाजशास्त्र अठारह सौ नब्बे में आई थी। इसके बाद है the paper the paper share of government. फिर अगली पुस्तक है द पॉलिटिक्स इंस्टीट्यूट ट्यूशन। फिर अगली पुस्तक है the evolution of society Darwin, और इनको जो है डार्विन का बुलडॉग कहा जाता है फ्रेंड। ठीक है, ये डार्विन का बुलडॉग इनको कहा जाता है क्योंकि ये डार्विन से बहुत ही प्रभावित थे। फिर इसके बाद सामाजिक उद्विकास के जनक माने जाते हैं। फिर इसके बाद एक और चीज़ है इसमें, उद्विकास को एकीकरण और विखंडन की प्रक्रिया माना है इन्होंने। ठीक है, उद्विकास को एकीकरण और विखंडन की प्रक्रिया माना है। क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि उद्विकास को एकीकरण और विखंडन की प्रक्रिया किसने माना है, तुम्हारे कौन से हो जाएंगे? हर्बर्ट Spencer हो जाएंगे। इनके कुछ सिद्धांत है फ्रेंड, जो इंपॉर्टेंट सिद्धांत उनकी हम बात करते हैं। सामाजिक उद्विकास का सिद्धांत, थियरी ऑफ सोशल इवोल्यूशन। इसके बाद सावयवी सिद्धांत, ऑर्गेनिक थियरी। ठीक है, इसके बाद सामाजिक नियंत्रण के साधन, सामाजिक नियंत्रण के साधन में हमारे सामाजिक नियंत्रण के साधन में means of means of social control. ठीक है, तो हमारे जो है हमारे हर्बर्ट Spencer हो गए। फिर हर्बर्ट Spencer के बाद बात आती है फ्रेंड हमारे Tolcott पारसन्स की, जो सबसे बड़े प्रकार्यवादी कहे जाते हैं।
ठीक है, Tolcott parsana Tolcott parsana friend बहुत ही जो है महान जो है समाजशास्त्री कह सकते हैं। इन्होंने संघर्ष को नकारा है, क्योंकि इनका जब जन्म हुआ था फ्रेंड तो ये जो द्वितीय दो विश्व युद्ध हुए थे उन्होंने अपनी आंखों से देखा था। तो विश्व युद्ध में कितनी हानियाँ होती हैं इनको पता चल गया था, इसलिए इन्होंने समाजशास्त्र में संघर्ष की बात नहीं करते हैं। इनकी जन्म की बात की तो इनका जन्म जो उन्नीस सौ दो में हुआ था, इनकी मृत्यु उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। इनका जो <clears throat> जन्म का स्थान है अमेरिका के एक कोलोरेडो स्थान है, वहाँ पे हुआ था। ठीक है, ये संरचनात्मक प्रकार्यवाद, ठीक है फ्रेंड, थोड़ी सी प्रकार्यवाद, इसके बाद आदर्शवादी प्रकार्यवाद और क्रियावादी सिद्धांतकार के रूप में ये जाने जाते हैं। ठीक है, इनकी कुछ बुकें हैं, बुकों को हम देख लेते हैं। इनकी जो पहली पुस्तक है the structure of social action, तो जो इनकी पहली पुस्तक है the structure of social action, इन्होंने सबसे पहले इसी में सामाजिक क्रिया का सिद्धांत दिया था और ये सबसे पहले जो है क्रिया को उनके लक्ष्य से जोड़ा हुआ था। और ये इनका एक कहना था फ्रेंड कि सामाजिक क्रिया तभी हो सकती है जब उसमें तीन बातें जो है सम्मिलित हो। पहली कौन कौन सी तीन बातें हैं? पहली बात जो है वह कर्ता को मानते हैं कि उसमें कर्ता होनी चाहिए, एक्टर। इसके बाद इन्होंने परिस्थिति की बात कर रहे हैं, सिचुएशन की बात करते हैं कि उसमें कुछ न कुछ पर उसकी कुछ न कुछ परिस्थिति होनी चाहिए। फिर उसके बाद अप्रेरणा की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? अप्रेरणा, मोटिव मोटिवेशन की। तो उन्होंने कहा सामाजिक, कोई भी सामाजिक जो है क्रिया, कोई भी क्रिया सामाजिक क्रिया तभी हो सकती है जब उसमें कर्ता हो, परिस्थिति हो और अप्रेरणा हो। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। उनकी अगली पुस्तक देखें, इनका सेकंड नंबर पर जो बुक है फ्रेंड, essay on sociological theory, essay on sociological theory जो उन्नीस सौ उनतालीस में आई थी, बहुत ही बार पुस्तक पूछी गई है ये। फिर अगली पुस्तक है द सोशल सिस्टम, सामाजिक व्यवस्था उन्नीस सौ इक्यावन में। ये इस ये पुस्तक और इन, इन पुस्तक के कारण ये बहुत ही फेमस हुए थे। सामाजिक व्यवस्था का सिद्धांत दिया था इसमें, इस पुस्तक में इन्होंने उन्नीस सौ इक्यावन में आई थी। इसके बाद फिर अगले पुस्तक की बात करें हम तो अगली पुस्तक इनकी जो है working papers in the theory of action जो उन्नीस सौ तिरपन में आई थी। फिर पांचवी पुस्तक की बात करते हैं economic and society with Spencer, ये Spencer के साथ लिखी है फ्रेंड, उन्नीस सौ छप्पन में आई थी पुस्तक। ये कई बार पुस्तक पूछी गई है, economic and society with Spencer. ठीक है, अगली पुस्तक सोशल स्ट्रक्चर एंड पर्सनालिटी, अगली पुस्तक है सोशल स्ट्रक्चर एंड पर्सनालिटी उन्नीस सौ चौंसठ में आई थी। अगली पुस्तक है friend societies evolution and comparative perspective. अगली पुस्तक है the system of modern society जो अठारह सौ इकहत्तर में आई थी। इनके दो सिद्धांत हैं फ्रेंड जो बहुत ही फेमस है। पहला सिद्धांत है सामाजिक व्यवस्था का सिद्धांत, पहला पुस्तक है सामाजिक व्यवस्था का सिद्धांत, थियरी ऑफ सोशल सिस्टम। दूसरा सिद्धांत है प्रकारात्मक सिद्धांत, फंक्शनल थियरी। ठीक है, तो इस प्रकार के ये दो सिद्धांत है फ्रेंड। थोड़ा सा ऑगस्ट कांट के बारे में, सॉरी पारसन्स के बारे में हम और जान लेते हैं फ्रेंड। फ्रेंड पारसन्स की एक बहुत ही महत्वपूर्ण अवधारणा है जिसे एजिल मॉडल के नाम से जाना जाता है फ्रेंड। तो ये जो एजिल मॉडल है फ्रेंड, आप लोगों ने देखा होगा, ये इस प्रकार से एजिल मॉडल इनका बना हुआ है, ठीक है। तो देखिए इसको हम बना रहे हैं, ठीक। तो सबसे पहले इन्होंने एडॉप्शन की बात करते हैं, फिर उन्होंने गोल की बात की है, फिर इंटीग्रेशन की बात की है, फिर जो है इनकी जो अगला जो है लिटरेसी की बात की है, ठीक है, लेटेंसी। तो ठीक है फ्रेंड, इसमें जो है उन्होंने कहा है कि जो अनुकूलन एडॉप्शन की बात की है, एजिल मॉडल इनका बहुत ही फेमस है फ्रेंड। तो जो एजिल मॉडल एडॉप्शन की बात करते हैं फ्रेंड इसमें, तो सबसे पहले उन्होंने कहा है कि जो भौतिक जो है तत्व होते हैं उनके सामंजस्य बैठाने के लिए कुछ न कुछ जो है क्रियाएं करनी पड़ती है। कहने का मतलब जो भौतिक तत्व हैं उनको बैठाने की एक सामाजिक या कोई भी एक प्रक्रिया होती है, और इस प्रक्रिया को उन्होंने क्या कहा है, आर्थिक व्यवस्था कहा है, ठीक है, आर्थिक व्यवस्था कहा है। जो पहला इनका जो है आर्थिक ये गोल है जो एडॉप्शन, तो उन्होंने कहा है कि जो ये प्रक्रिया है, जो व्यवस्था है, उसको बैठाने के लिए कुछ न कुछ हमें प्रक्रिया करनी पड़ती है, और इसको उन्होंने कहा क्या कहा है, आर्थिक व्यवस्था किया है, ठीक है। एडॉप्शन के बाद आती है हमारे गोल की बात, लक्ष्य की बात करते हैं ये, ठीक है, कि देखिए इन्होंने जो लक्ष्य के बारे में कहा है कि जो व्यवस्थाएं होती हैं, कोई भी व्यवस्था हो, उसमें जो लक्ष्य की पूर्ति में लगना तभी संभव है जब उस पर कोई ना कोई जो है शक्ति काम करे, ठीक है, जब उस पर कोई ना कोई शक्ति काम करे। उन्होंने राज्य की बात की है कि राज्य की जो संस्था होती है, राज्य जो संस्था होती है वह शक्ति का जो है प्रयोग करती है, शक्ति का प्रयोग करती है। उन्होंने राज इसको राजनीतिक व्यवस्था कहा है, ठीक है। इन्होंने एडॉप्शन अनुकूलन को जो है आर्थिक व्यवस्था कहा है, और गोल को लक्ष्य प्राप्ति को या लक्ष्य को क्या कहा है, राजनीतिक व्यवस्था किया है, ठीक है। इसके बाद बात बात आती है एकीकरण की, ठीक है, इंटीग्रेशन की फ्रेंड। तो इंटीग्रेशन फ्रेंड एकीकरण की, तो इन्होंने कहा है कि सामाजिक व्यवस्था में कई जो है उपव्यवस्थाएं आती हैं, और इन उपव्यवस्थाओं में, ठीक है, इन उपव्यवस्थाओं जैसे राजनीतिक व्यवस्था और राजनीतिक व्यवस्था, अर्थव्यवस्था और शैक्षिक व्यवस्था, सैन्य व्यवस्था, इन सब व्यवस्थाओं को संतुलित करने के लिए, ठीक है, इन सब व्यवस्थाओं को संतुलित करने के लिए और सुचारू रूप से सही में चलाने के लिए फ्रेंड जो है अनेक उप उपव्यवस्थाएं जो बनती हैं उनको जो है एक सूत्र में बांधना अनिवार्य है। तो एक सूत्र में बांधने के लिए उन्होंने सांस्कृतिक व सामुदायिक संगठन की व्यवस्था कही है, ठीक है, सांस्कृतिक व सामुदायिक संगठन की व्यवस्था कही है। इसके बाद आती है फ्रेंड लेटेंसी की, ठीक है। इसके बाद यथास्थिति फ्रेंड, लेटेंसी यथास्थिति, इन्होंने कहा है कि समाज में जो भी स्थितियां हैं या सामाजिक व्यवस्थाएं हैं उनको जो है पहले जैसे बनाए रखने के लिए क्या कहना करता है, दो प्रकार के जो है हमारे ये कार्य होते हैं, दो प्रकार के जो है पैटर्न होते हैं। एक प्रतिरक्षण अनुरक्षण की बात करें, ठीक है, प्रतिमान अनुरक्षण और तनाव प्रबंधन की बात करते हैं। तो इस पर हमने देखा फ्रेंड कि ये जो एजिल मॉडल है, ठीक है, एजिल मॉडल है Tolcott पारसन्स का, इन्होंने पहले जो है एडॉप्शन की बात की है। एडॉप्शन में जो उन्होंने आर्थिक व्यवस्था कहा है, और जो गोल है हमारा, गोल को उन्होंने राजनीतिक व्यवस्था कहा है। और एकीकरण, एकीकरण हमारे सांस्कृतिक व सामुदायिक संगठन की व्यवस्था आती है। और जो हमारा चौथा है लेटेंसी यथास्थिति, इसमें प्रतिराम प्रतिमान अनुरक्षण और तनाव प्रबंधन आते हैं। ठीक है फ्रेंड, चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद बात करते हैं RK Merton की। RK Merton के जन्म की हम बात करें तो इनका जो जन्म हुआ था 1910 में, इनकी मृत्यु जो 1990 में हुई थी फ्रेंड। ये अमेरिका के फिलाडेल्फिया में पैदा हुए थे। ठीक है, अमेरिका के फिलाडेल्फिया में पैदा हुए थे। मर्टन जो है ये पारसन्स के शिष्य थे। ठीक है, मर्टन जो है पारसन्स के शिष्य थे, तो कहने का मतलब ये है कि पारसन्स से बहुत ही प्रभावित थे। इन्होंने सबसे इम्पोर्टेंट बात है फ्रेंड, जो मर्टन थे, ठीक है, RK Merton, वो अमेरिका के होपी जनजाति का अध्ययन किया था, अमेरिका के होपी जनजाति का अध्ययन किया था। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे देखते हैं फ्रेंड, इनकी कुछ बुक हैं। इनकी जो पहली बुक है friend, science technology and society in seven century England. ठीक है, ये पुस्तक आई थी 1938 में। अगली पुस्तक है फ्रेंड सेकंड नंबर की, the Folkways inter interview, the Folkways interview 1956 में आई थी। ठीक है, तीसरी इनकी जो पुस्तक है फ्रेंड ये है social theory and social structure, ये जो है तीन वर्षों में प्रकाशित उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ सत्तावन और उन्नीस सौ अड़सठ, nineteen forty nine, nineteen fifty seven और 1968। ये पुस्तक कई बार एग्जाम में पूछी गई है, तो आप इसको रट्टा मान लीजिए क्योंकि एग्जाम में ये किसी न किसी प्रकार से हमारे सामने आने वाली है। Social theory and social structure. ठीक है, चलिए इनकी अगली पुस्तक है फ्रेंड, देख लेते हैं। अगली पुस्तक है contemporary contemporary social social problem जो 1961 में आई थी। फिर अगली पुस्तक है on the shoulders of giants जो 1965 में आई थी फ्रेंड। फिर अगली पुस्तक है द sociology ऑफ साइंस, ये 1973 में आई थी। फिर अगली पुस्तक है friend the structure of anomie. ठीक है, the structure of anomie, anomie की जो है सिद्धांत उन्होंने बहुत अच्छे से दिया था friend, the structure of anomie. और उन्होंने बताया था फ्रेंड जो मनुष्य होते हैं जिनको ये सांस्कृतिक लक्ष्य कहते हैं, इनको पाने के लिए इन्होंने <clears throat> मनुष्य जो है दो प्रकार के जो है आ, साधनों का प्रयोग करता है। एक सांस्कृतिक साधन होते हैं और एक संस्थागत साधन होते हैं और दूसरा हमारा सांस्कृतिक लक्ष्य होता है। ठीक है फ्रेंड, इनके हम कुछ सिद्धांत हैं उनकी बात करें, प्रिंसिपल की बात करते हैं। तो जो इनका पहला सिद्धांत है फ्रेंड वह सामाजिक संरचना व नियमहीनता का सिद्धांत है। दूसरा फ्रेंड मध्य स्तरीय सिद्धांत है। तीसरा जो है संदर्भ समूह का सिद्धांत है। ठीक है, तो इनके जो है थोड़ा सा हम इनके जो एनोमी है, ये जो विचलन है, इनके थोड़ा सा हम इनके बारे में अध्ययन कर लेते हैं फ्रेंड। थोड़ा सा रॉबर्ट किंग मर्टन के बारे में देख लेते हैं। तो Robert king Merton जो है फ्रेंड, उन्होंने कहा था कि जब कोई व्यक्ति जो है पॉजिटिव साधन कहने का मतलब जो है सांस्कृतिक लक्ष्य जो है पॉजिटिव सकारात्मक चाहता है और जो है वह सांस्कृतिक साधन जो संस्था का साधन है उसको जो पॉजिटिव अपनाता है तो उसमें जो है अनुरूपता आती है। ठीक है, अनुरूपता आती है। और जब ये कहते हैं कि जो है सांस्कृतिक लक्ष्य हमारा जो है पॉजिटिव तो होता है और लेकिन हम संस्थागत साधन जो हम निगेटिव अपनाते हैं तो उसमें जो है नवाचार आता है। ठीक है, इनोवेशन की बात करते हैं।
फिर इसके बाद इन्होंने कहा है कि जो हमारे सांस्कृतिक लक्ष्य वो निगेटिव होते हैं और जो संस्थागत साधन होते हैं वो हमारे पॉजिटिव होते हैं, तो उसमें जो है संस्कार संस्कार होता है, ठीक है, संस्कारवाद का जो है जन्म होता है फ्रेंड। इसके बाद प्रत्यावर्तन जिसे रिट्रेटलिज्म कहते हैं फ्रेंड, इसमें क्या कहते हैं कि हमारे सांस्कृतिक साधन जो होंगे वो भी निगेटिव होंगे और जो हमारे सांस्कृतिक लक्ष्य होंगे वो भी हमारे निगेटिव होंगे, ठीक है। और विद्रोही की बात करते हैं तो फ्रेंड इसमें विद्रोही जो है नकारात्मक और सकारात्मक दोनों साथ साथ रहते हैं। चलिए फ्रेंड, ये हमारे Robert king Merton के बारे में हुआ। तो आज का ये हमारा वीडियो बस इतना ही है फ्रेंड। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और इसका जो पीडीएफ हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you friend, best of luck friend. आगामी आपकी जो परीक्षाएँ हैं आप उसमें जो है अपनी मनोकामना के अकॉर्डिंग जो है आप लोगों की जो है लक्ष्य की प्राप्ति हो। Thank you friend.